तो चलिए फृरेंट स्टार्ट करते हैं आप लोगं को सीखाते हैं कि मुबायल से विजिटिंग काड कैसे बनाते हैं ठीक है तो इस तरख का देखिए कितना सारा फॉर्मेट दिया हुआ है ठीक है इस तरख का पेज बना हूआ अल्रेडी इसी को आप सेलेक्ट करके एडिट करके बना सकते हैं ठीक है मैं जैसे एक सेलेट करता हूं आद दिखाता हूं किस तरह से बनाते हैं ठीक है बहुत सारा फॉर्मेट है अब कोई भी चूस कर लिजेगा जो आपको अच्छा लगे मैं एक दिखाता हूं आप लोग को ठीक है मैं यह वाला ले लिया हूं ठीक है अ आप लोग देख लीजेगा बहुत सारा option है अब जिस टाइप का visiting कर बनाना चाहते हैं आइकन में देखिए दबाएंगे आइकन में बहुत सारा logo है देखिए logo है जिसको भी यूज़ कर सकते हैं ठीक है तो मैं आपको बताता हूं पहले जैसे logo है ठीक है लोगो को मैं डिलीट कर दूंगा और मैं अपना वाला लोगो लगाऊंगा ठीक है तो उसको लगाने के लिए क्या करना पड़ेगा देखिए इमेज में आएंगे ठीक है कosen image में आने के पर इस तरह से अपना फाइल मेनेजर खूल जायेगा इसमें आप कहां रखे हैं अपना लोगो उसको खोजिए ठीक है मैं ले लेता हूं कहांपर है मेरा कर लोगो आ गया निनेम है इसको दबाएंगे के बाद इसको भी एडिट करेंगे नाम दे देंगे देखिये मैं एक्जेस्ट कर लिया हूँ ठीक है उसके बाद टेक्स में जाएंगे टेक्स में दवाने के बाद फिर लिख देना है लगा लिया इहां पर में अपना ठीक है हो गया इसका काम खतम हो गया फिर इदर देखिए नाम है ठीक है नाम में क्लिक करेंगे अपना नाम डालेंगे यहां पर एडिट में जाके मैं अपना नाम डाल दिया हूँ देखिए ओटोमेटिक लग गिया ठीक है निचे में देखिए एसिस्टेन मनेजर देखिए इसको भी एडिट करेंगे मैं के यूटूबर हूँ तो यूटूबर लिखूंगा ठीक है और साल लिख देऊंगा ठीक है मैं एक यूटूबर हूँ इसलिए यूटूबर लिख दिया ठीक है इसका नीचे में लगा दिया उसके बाद देखिए यहां पर है मोबाइल नमबर ठीक है मोबाइल नमबर को भी एडिट कर देते हैं देखिए ओटूमेटिक लग गया मोबाइल नमबर इमेल आइडि को भी एडिट करते हैं एडिट में जाके यह भी देखिए ओटूमेटिक लग गये उसके बाद वेबसाइट देना है अपना ठीक है एडिट में जाके फिर वेबसाइट को भी दे देंगे इसको कुछ दिक्कत नहीं इधर लाइएगा और इस तरह से छोटा कर दिएगा हो गया यहां पर एड्रेस देदेना है ठीक है एडिट करूंगा इसको भी एड्रेस में इसरीप में लिखूंगा प्रॉम इतना ही लिखूंगा ठीक है मैं इतना ही लिखूंगा कंप्लीट हो गया मेरा ठीक है प्रेंच देखिए कितना अच्छा लग रहा उसके बाद यहां देखिए उपर में सेब का उपशन बता रहा इसमें दवा के नाम लिख के सेफ कर दीजेगा ठीक है इस तरह से सेफ हो जाएगा कितना अच्छा लग रहा देखिए फ्रेंट तो चलिए फ्रेंट आपको बताते हैं कि ओ कौन सा एप से ठीक है मैं डाटा आउन करूंगा उसके बाद प्लेश्टोर में जाओंगा प्लेश्टोर में देखिए विजिटिंग कार्ट में कर ठीक है इसको आप लोग सर्च कर लिजेगा देखिए यहां पर सर्च करने से एक दो तीन नमबर में आएगा ठीक है इसको आप लोग सर्च कर लिजेगा और इंस्टल करके यूज किजिए तेगा ठीक है परे हैं.